दोस्तों, लिंग का लंबा और मोटा होना उतना ही जरूरी होता है जितना आपकी timing का ज्यादा होना। 92% फीमेल्स यानी 92% महिलाएं ये शिकायत करती हैं कि उनके साथी का जो ling ka size है वो छोटा है, पतला है, जिसकी वजह से वो उनसे पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हो पाती हैं। आज के इस दौर में लोग कई सारे कैप्सूल का, तेल का, जेल आती, क्रीम आती है, पंप आते हैं, उन सभी का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन उनको कोई फायदा नहीं हो रहा है। अगर आप भी ऐसी किसी समस्या से परेशान हैं और इसके साथ ही लिंग में ढीलापन, तनाव में कमी, एक बार कर लिया दोबारा ना कर पाना, दोबारा जल्दी से तैयार ना हो पाना, लिंग सिकुड़ गया है, छोटापन, पतलापन, ढीलापन, टेढ़ापन है, अगर ऐसी कोई समस्या है तो इसके लिए आपको दो चीजें बताएंगे। एक नुस्खा बताएंगे कि आप उसको घर पे बना के तैयार करके इस्तेमाल करेंगे तो वो आपका ठीक हो जाएगा, और एक दवाई भी बताएंगे, अगर आप उस नुस्खे का इस्तेमाल नहीं कर सकते तो आप उस दवाई को ले सकते हैं, उससे भी आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं Husainhealthcare चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें, इससे हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए आपको कुछ चीजों की जरूरत होती है, जिसमें पहली चीज है सियाह बिच्छू। ये आपको मिलेगा पंसार की पुरानी दुकानों पर, जो आपके गांव के अंदर होती है उन पे नहीं मिलेगा। शहर में कोई बड़ी दुकान होगी पंसार की, वहां पे आपको मिलेगा। ये आपको लेना है 10 ग्राम। उसके बाद है जायफल, ये जायफल भी आपको लेना है 10 ग्राम। उसके बाद है दालचीनी, ये भी आपको लेना है 10 ग्राम। उसके बाद है लौंग, ये वही लौंग है जो हमारे मसालों में इस्तेमाल की जाती हैं, ये आपको लेनी है 10 ग्राम। उसके बाद है बीर बहूटी, ये आपको तेल मिलेगा हमदर्द वालों का, ये आपको लेना है 10 ग्राम। अब आपको करना ये है, इन सभी चीजों को मार्केट से ले आइए और उसके बाद आपको लेना है जैतून का तेल, ये आपको लेना है 50 ग्राम। अब आपको करना ये है कि इन सभी चीजों को मार्केट से ले आइए और उसके बाद इस जैतून के तेल को आपको फ्राई पैन में डाल के अच्छे से बॉयल करना है और इसमें फिर आपको सियाह बिच्छू, जायफल, दालचीनी, लौंग, बीरबहुटी का तेल, ये सब चीजें डाल देनी है। जब ये तेल जलकर बिल्कुल सुर्ख हो जाए, लाल हो जाए और ये जायफल, दालचीनी वगैरह इसके अंदर बिल्कुल जल जाएं, तो आप इस तेल को उतार लीजिए और उसके बाद इसको ठंडा करिए, किसी शीशी में छान कर भर लीजिए। अब ये तेल आपका बनकर तैयार हो चुका है। अब आपको इसका इस्तेमाल करना है दिन में एक बार। इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि 3 से 4 या 5 बूंदे लेकर अपने हिसाब से ले लें आप, और उसको लगाना है लिंग पे और अच्छे से मालिश करनी है। और ये ध्यान रखना है मालिश करते टाइम के वीर्य ना निकले, उंगली से मालिश करनी है, हाथ से मालिश नहीं करनी है आपको, और ज्यादा देर मालिश नहीं करनी है, 1 से 1.5 या 2 मिनट ही आपको मालिश करनी है। इस तरह से आपको दोस्तों इस तेल का, इस तिले का इस्तेमाल करना है। वो लोग इसका इस्तेमाल ना करें जिनको चिपचिपा पानी, धात, जरियान की प्रॉब्लम है, पहले वो उसका इलाज कराएं, उसके बाद फिर वो इस दवाई का इस्तेमाल करें। अगर आप इसको घर पे नहीं बना सकते, स्क्रीन पे आपको दवाई दिख रही होगी Grand Power Capsule तिला हासिम अली शाह ऑयल, जो कि प्योर आयुर्वेदिक देसी जड़ी बूटी से तैयार है। इसका कोई नुकसान, कोई साइड इफेक्ट नहीं है आप इस दवाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर इंद्रजोशरीन, असगंध, ताल मखाना, शिलाजीत, शतावर, सालम मिश्री जैसी जड़ी बूटियां मिलाई गई हैं, जिनसे बनकर ये दवाई तैयार होती है। इसको ऑर्डर करने के लिए स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।